जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सभी का कैरियर पॉइंट के यूट्यूब चैनल पर। फ्रेंड्स, आज हमारे देश के लिए बहुत ही बड़ा गौरव का दिन है। मिशन चंद्रयान 3 लॉन्च हो चुका है। तो दोस्तों आज हम जो क्वेश्चन करने वाले हैं आपके वो मिशन चंद्रयान 3 से साथ साथ आपको मिशन चंद्रयान-1 और 2 के भी क्वेश्चन मैं आपको कराऊंगा इस वीडियो में। तो वीडियो के अंत तक बने रहना। आपके एग्जाम में आने वाले सभी एग्जाम्स के लिए वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट रहने वाली है, क्योंकि यहाँ से आपके एग्जाम में हर एक एग्जाम में दोस्तों, चाहे आपका एसएससी का है, रेलवे का है या पुलिस एग्जाम में है, सभी एग्जाम में यहाँ से 2 से 3 क्वेश्चन पूछे जाने वाले हैं, क्योंकि मिशन चंद्रयान 3 लॉन्च हो चुका है। तो दोस्तों आज का जो वीडियो बहुत ही ज़बरदस्त वीडियो है, वीडियो के अंत तक बने रहेंगे। अगर आप लोग कैरियर पॉइंट पर पहली बार आए हैं, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑन कर लेंगे, जिससे आपको सभी लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे। और सभी वीडियो को लाइक कीजिए, अपने सभी फ्रेंड्स के साथ में ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर कर देंगे, क्योंकि दोस्तों पूरा एफर्ट्स आज की इस वीडियो में हम डालने वाले हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों पहला क्वेश्चन, मिशन चंद्रयान 3 को कब लॉन्च किया गया है? तो दोस्तों मिशन चंद्रयान 3 को 14 जुलाई 2023 को लॉन्च किया गया है। ऑप्शन नंबर ए आपका राइट आंसर होगा, 14 जुलाई 2023 को मिशन चंद्रयान 3 को लॉन्च किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मिशन चंद्रयान 3 को कहां से लॉन्च किया गया है? फ्रेंड्स मिशन चंद्रयान 3 को कहां से लॉन्च किया गया है? सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र श्रीहरिकोटा से मिशन चंद्रयान 3 को लॉन्च किया गया है। ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन के लिए राइट आंसर होगा, सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र श्रीहरिकोटा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चंद्रयान 3 को कहां पर लैंड करना है? फ्रेंड्स चंद्रयान 3 को कहां पर लैंड करना है? चंद्रमा के दक्षिणी ध्रुव पर है चंद्रयान 3 को लैंड करना है। ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन के लिए राइट आंसर हो जाएगा। चंद्रयान को कहां पर लॉन्च करना है, कहां पर? तो याद रखना चंद्रमा के दक्षिण ध्रुव पर इसको लैंड करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चंद्रयान 3 को किस रॉकेट से लॉन्च किया गया है? तो फ्रेंड्स चंद्रयान 3 को किस रॉकेट से लॉन्च किया गया है? तो याद रखिएगा L V M three M four से चंद्रयान 3 को लॉन्च किया गया है। Option number C right answer होगा L V M three M four. आप लोग फ्रेंड्स याद रखना, अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है लाइक कर देना फ्रेंड्स, आपके लिए मेहनत कर रहे हैं, दिल से मेहनत कर रहे हैं, तो आप लोग वीडियो को लाइक और शेयर कर देना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चंद्रयान 3 के लिए प्रमुख रॉकेट इंजन का क्या नाम है? चंद्रयान 3 के लिए प्रमुख रॉकेट इंजन का नाम क्या है? तो याद रखना friends C E twenty cryogenic engine. Option number C right answer होगा, C E twenty cryogenic engine का प्रयोग किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मिशन चंद्रयान 3 को किसने लॉन्च किया है? तो दोस्तों मिशन चंद्रयान 3 को इसरो के द्वारा लॉन्च किया गया है, भारत के द्वारा। ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन के लिए राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इसरो ने चंद्रयान 3 मिशन के कौन से 3 प्रमुख उद्देश्य निर्धारित किए हैं? तो फ्रेंड्स इसके लिए आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी उपयुक्त सभी। चंद्रमा की सतह पर एक सुरक्षित और नरम लैंडिंग का प्रदर्शन। नेक्स्ट दोस्तों चंद्रमा पर रोवर की घूमने की क्षमताओं का प्रदर्शन, और है दोस्तों देखिए वैज्ञानिक अवलोकनों का प्रदर्शन। तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी इस क्वेश्चन के लिए उपयुक्त सभी का मुख्य उद्देश्य निर्धारित किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मिशन चंद्रयान 3 भारत का चंद्रमा के लिए कौन सा मिशन है? तो फ्रेंड्स याद रखना कौन सा मिशन है, ये तीसरा मिशन है mission Chandrayaan 3। Option number B इस क्वेश्चन के लिए राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी 3। आप लोग फ्रेंड्स याद रखना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मिशन चंद्रयान 3 की थीम क्या है? फ्रेंड्स मिशन चंद्रयान 3 की थीम रखी गई है science of the moon. Option number A इस क्वेश्चन के लिए राइट आंसर होगा, science of the moon. Mission Chandrayaan 3 की थीम रखी गई है, आप लोग फ्रेंड्स याद रखना। नेक्स्ट है, चंद्रयान 3 में इनमें से क्या नहीं है? तो फ्रेंड्स लैंडर है, रोवर है, लेकिन ऑर्बिटर नहीं है, तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन के लिए। तो याद रखना चंद्रयान 3 में क्या नहीं है, ऑर्बिटर नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मिशन चंद्रयान 3 में कितने मॉड्यूल हैं? फ्रेंड्स कितने मॉड्यूल हैं? तो याद रखना 3 मॉड्यूल है मिशन चंद्रयान 3 में। ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन के लिए राइट आंसर होगा 3, आप लोग फ्रेंड्स याद रखना। नेक्स्ट है, मिशन चंद्रयान 3 के लैंडर का क्या नाम रखा गया है? तो फ्रेंड्स याद रखना क्या नाम है, विक्रम रखा गया है दोस्तों। Option number A right answer होगा विक्रम, आप लोग फ्रेंड्स याद रखना। नेक्स्ट है, चंद्रयान 3 के रोवर का क्या नाम रखा गया है? तो फ्रेंड्स क्या नाम रखा गया है? प्रज्ञान। चंद्रयान 3 के रोवर का नाम है प्रज्ञान। ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन के लिए राइट आंसर होगा। नेक्स्ट है, चंद्रयान 3 के लैंडर में कितने थ्रोटल सक्षम इंजन है? तो फ्रेंड्स कितने थ्रोटल सक्षम इंजन है? 4 इंजन है दोस्तों। ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन के लिए 4 राइट आंसर होगा। नेक्स्ट है, चंद्रयान 3 की चंद्रमा के दक्षिणी ध्रुव पर सफल लैंडिंग के बाद भारत दक्षिणी ध्रुव पर पहुंचने वाला कौन सा देश बन जाएगा? तो फ्रेंड्स कौन सा देश बनेगा? पहला देश बनेगा दक्षिणी ध्रुव पर पहुंचने वाला। ऑप्शन नंबर ए इस क्वेश्चन के लिए राइट आंसर होगा, पहला देश बन जाएगा, आप लोग फ्रेंड्स याद रखना। नेक्स्ट है इंपॉर्टेंट, चंद्र, चंद्रयान 1 मिशन को कब लॉन्च किया गया था? चंद्रयान 1 मिशन को लॉन्च किया गया था 22 अक्टूबर 2008 में चंद्रयान 1 मिशन को लॉन्च किया गया। Option number B right answer होगा 22 अक्टूबर 2008। नेक्स्ट है, चंद्रयान 2 मिशन को कब लॉन्च किया गया था? चंद्रयान 2 मिशन को लॉन्च किया गया था 22 जुलाई 2019 में। Option number A right answer होगा 22 जुलाई 2019। नेक्स्ट है, वर्तमान में इसरो के अध्यक्ष कौन है? वर्तमान में इसरो के अध्यक्ष हैं S Somanath. Option number A right answer होगा। दोस्तों इसरो का फुल फॉर्म होता है इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन, भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन। इसके वर्तमान अध्यक्ष हैं एस सोमनाथ, आप लोग फ्रेंड्स याद रखेंगे। नेक्स्ट है, भारत ने पहला रॉकेट कब लॉन्च किया था? भारत ने पहला रॉकेट कब लॉन्च किया था? 21 नवंबर उन्नीस में भारत ने पहला रॉकेट लॉन्च किया था। Option number C right answer हो जाएगा 21 नवंबर उन्नीस नेक्स्ट है, चंद्रमा से परावर्तित रोशनी पृथ्वी तक कितने समय में पहुंचती है? तो फ्रेंड्स याद रखना 1.28 सेकंड में चंद्रमा से परावर्तित रोशनी पृथ्वी तक पहुंचती है। Option number B right answer होगा 1.28 सेकंड।
नेक्स्ट है, Chandrayaan 3 को किस मिशन का फॉलो ऑन है? तो फ्रेंड्स ये किस मिशन का फॉलो ऑन है? चंद्रयान 2 का। ऑप्शन नंबर बी आपका राइट आंसर होगा, याद रखना Chandrayaan 3 Chandrayaan 2 का मिशन का फॉलो ऑन है, आप लोग फ्रेंड्स याद रखना। नेक्स्ट है, एक लोनार पृथ्वी के कितने दिन के बराबर है? तो याद रखना दोस्तों, एक लोनार पृथ्वी के 14 दिन के बराबर है। Option number A right answer होगा 14 डेज। नेक्स्ट है, Chandrayaan 3 मिशन की लागत कितनी है? Chandrayaan 3 मिशन की लागत कितनी है? तो फ्रेंड्स याद रखना 615 करोड़ लागत है। ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन के लिए राइट आंसर होगा 615 करोड़। नेक्स्ट है फ्रेंड्स, Chandrayaan 3 का कुल वजन कितना है? फ्रेंड्स Chandrayaan 3 का कुल वजन कितना है? तो याद रखना आप सभी 3900 kilogram. Option number B right answer होगा 3900 किलोग्राम है Chandrayaan 3 का कुल वजन। अगला क्वेश्चन है, चंद्रमा पर सफलतापूर्वक अंतरिक्ष यान उतारने वाला चौथा देश कौन सा है? तो दोस्तों आपको पहला देश यूएसए है, फिर चाइना, फिर रूस, तो चौथा देश कौन सा बन गया है? भारत बन गए हैं। आप लोग याद रखना option number D right answer होगा भारत। नेक्स्ट है, प्रोपल्सन मॉड्यूल चंद्र कक्षा के कितने किलोमीटर तक के लैंडर और रोवर कॉन्फ़िगरेशन को ले जाएगा? तो फ्रेंड्स याद रखना है आपका राइट आंसर होगा till 100 kilometre lunar orbit. Option number B इस क्वेश्चन के लिए राइट आंसर होगा 100 किलोमीटर तक, आप लोग फ्रेंड्स याद रखना। नेक्स्ट है, किस प्रधानमंत्री ने चंद्रयान 1 परियोजना की घोषणा की थी? किस प्रधानमंत्री ने की थी? अटल बिहारी वाजपेयी ने चंद्रयान 1 परियोजना की घोषणा की थी। Option number C right answer होगा अटल बिहारी वाजपेयी। नेक्स्ट है, चंद्रमा पर कदम रखने वाला पहला व्यक्ति कौन था? तो फ्रेंड्स कौन था? नील आर्मस्ट्रॉन्ग ने चंद्रमा पर सबसे पहले कदम रखा था। Option number A right answer होगा नील आर्मस्ट्रॉन्ग। नेक्स्ट है, पहला भारतीय उपग्रह कौन सा है? फ्रेंड्स पहला भारतीय उपग्रह कौन था? आर्यभट्ट। ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन के लिए राइट आंसर होगा आर्यभट्ट भारत का पहला उपग्रह था। नेक्स्ट है, पहला भारतीय उपग्रह आर्यभट्ट कब लॉन्च किया गया था? पहला भारतीय उपग्रह आर्यभट्ट कब लॉन्च किया गया था? 19 अप्रैल 1975 में आर्यभट्ट को लॉन्च किया गया था। Option number C right answer होगा 19 अप्रैल 1975। नेक्स्ट है, विक्रम साराभाई अंतरिक्ष केंद्र कहां पर स्थित है? विक्रम साराभाई अंतरिक्ष केंद्र कहां पर है? तो याद रखना तिरुवनंतपुरम में। ऑप्शन नंबर डी इस क्वेश्चन के लिए राइट आंसर होगा तिरुवनंतपुरम। नेक्स्ट है, मिशन Chandrayaan 3 की कुल लागत कितनी है? तो फ्रेंड्स कितनी है? 615 करोड़ रुपए है मिशन Chandrayaan 3 की कुल लागत। Option number B right answer होगा 615 करोड़।
नेक्स्ट है एल वी एम थ्री को पहले किस नाम से जाना जाता था? एल वी एम थ्री को पहले किस नाम से जाना जाता था? तो याद रखना G S L V M K three. Option number A right answer होगा G S L V M K three. आप लोग फ्रेंड्स से याद रखना। नेक्स्ट है लैंडर व रोवर कितने दिन बाद चंद्रमा पर उतरेगा? तो फ्रेंड्स याद रखना कितने दिन के बाद, करीब 40 दिन के बाद लैंडर व रोवर चंद्रमा पर उतरेगा। ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन के लिए राइट आंसर होगा करीब 40 दिन के बाद। नेक्स्ट है Chandrayaan 3 मिशन के प्रज्ञान में कितने पहिए हैं? Chandrayaan 3 मिशन के प्रज्ञान में 6 पहिए हैं। ऑप्शन नंबर बी आपका फ्रेंड्स है 6 इस क्वेश्चन के लिए राइट आंसर होगा। नेक्स्ट है इसरो के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? इसरो के प्रथम अध्यक्ष थे Vikram Sarabhai. Option number B इस क्वेश्चन के लिए राइट आंसर होगा विक्रम साराभाई। आप लोग फ्रेंड्स से याद रखना। नेक्स्ट है चंद्रमा के वर्णन की विद्या को क्या कहा जाता है? चंद्रमा के वर्णन की विद्या को सेलेनोलॉजी कहा जाता है। क्या कहा जाता है? Selenology. Option number B right answer होगा। नेक्स्ट है इसरो की स्थापना कब की गई थी? इसरो की स्थापना की गई थी 15 अगस्त उन्नीस सौ उनहत्तर में। Option number B right answer होगा 15 अगस्त उन्नीस सौ उनहत्तर। नेक्स्ट है इसरो का मुख्यालय कहाँ स्थित है? इसरो का मुख्यालय कहाँ पर है? बेंगलुरु में। Option number A right answer होगा बेंगलुरु इस क्वेश्चन के लिए। नेक्स्ट है चंद्रयान-1 का कुल वजन कितना था? फ्रेंड्स चंद्रयान-1 का कुल वजन कितना था? 1380 किलोग्राम। कितना था दोस्तों? 1380 किलोग्राम था चंद्रयान-1 का। Option number A right answer होगा 1380 किलोग्राम। नेक्स्ट है स्पेस में जाने वाला पहला भारतीय पुरुष वैज्ञानिक कौन है? कौन है फ्रेंड्स? तो याद रखना राकेश शर्मा। स्पेस में जाने वाला पहला भारतीय पुरुष वैज्ञानिक कौन है? तो याद रखना Rakesh Sharma. Option number A right answer होगा। नेक्स्ट है स्पेस में जाने वाली पहली भारतीय महिला वैज्ञानिक कौन थी? पहली भारतीय महिला वैज्ञानिक कौन थी? Kalpana Chawla. Option number A right answer होगा। नेक्स्ट है एल वी एम थ्री का पूरा नाम क्या है? एल वी एम थ्री का पूरा नाम क्या है? तो फ्रेंड्स याद रखना launch vehicle mark 3। Option number है बी राइट आंसर होगा launch vehicle mark 3 L V M three का पूरा नाम है। Option number B right answer होगा। नेक्स्ट है इसरो का मुख्यालय किस राज्य में स्थित है? इसरो का मुख्यालय कहां पर है? कर्नाटक राज्य में स्थित है। Option number C right answer होगा कर्नाटक राज्य। नेक्स्ट है चंद्रयान-2 में क्या शामिल था?
फ्रेंड्स याद रखना चंद्रयान 2 में लैंडर, रोवर, ऑर्बिटर तीनों को शामिल किया गया था। आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी उपयुक्त सभी। याद रखना लैंडर, रोवर, ऑर्बिटर को शामिल किया गया था। नेक्स्ट है चंद्रयान 3 में किसकी जगह स्वदेशी पॉपुलेशन मॉडल शामिल किया गया है? किसकी जगह शामिल किया गया है फ्रेंड्स? तो याद रखना ऑर्बिटर की जगह, ठीक है ना। चंद्रयान 3 में ऑर्बिटर को शामिल नहीं किया गया है, उसकी जगह स्वदेशी पॉपुलेशन मॉडल को शामिल किया गया है। तो आंसर हो जाएगा ऑर्बिटर की जगह शामिल किया गया है। आप लोग फ्रेंड्स याद रखना, आपसे पूछा जाएगा क्या शामिल नहीं किया गया है ऑर्बिटर को। अगला क्वेश्चन है चंद्रयान 3 में के मॉडल कौन कौन से हैं? चंद्रयान 3 के मॉडल हैं फ्रेंड्स, देखिएगा तीन हैं, कौन कौन से हैं? Propulsion module, lander module, rover module. Option number D उपयुक्त सभी आपका इस क्वेश्चन के लिए राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है चंद्रयान 1 की लॉन्चिंग किस isro के अध्यक्ष कौन थे? याद रखना चंद्रयान 1 की लॉन्चिंग के समय अध्यक्ष कौन थे? जी माधवन थे फ्रेंड्स। ऑप्शन नंबर बी आपका राइट आंसर होगा। चंद्रयान 1 की लॉन्चिंग के समय isro के अध्यक्ष थे जी माधवन। नेक्स्ट है चंद्रयान 2 लैंडर द्वारा चंद्रमा की सतह के पास पहुंचने के लिए कुल कितना समय लगा था? कितना समय? 48 दिन का। Option number A right answer होगा, 48 डेज का समय लगा था। नेक्स्ट है चंद्रयान 2 को कहां से लॉन्च किया गया था? चंद्रयान 2 को कहां से लॉन्च किया गया था? श्रीहरिकोटा से चंद्रयान 2 को लॉन्च किया गया था। Option number A right answer होगा श्रीहरिकोटा। नेक्स्ट है देखिए दोस्तों, अगर आपने अभी तक लाइक नहीं किया लाइक जरूर कर देना। कितनी मेहनत करें आपके लिए, पूरा एफर्ट्स डाला हुआ है वीडियो में, प्लीज लाइक और शेयर कर देना वीडियो को। नेक्स्ट है मिशन चंद्रयान को किस रॉकेट से लॉन्च किया गया था? मिशन चंद्रयान को लॉन्च किया गया था P S L V X L C one one. Option number A इस क्वेश्चन के लिए राइट आंसर होगा P S L V X L C one one से मिशन चंद्रयान 1 को लॉन्च किया गया था। नेक्स्ट है चंद्रयान मिशन 1 में क्या शामिल किया गया था? चंद्रयान मिशन 1 में इंपैक्टर ऑर्बिटर दोनों को शामिल किया गया था। आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, उपयुक्त दोनों को शामिल किया गया, इंपैक्टर और ऑर्बिटर। नेक्स्ट क्वेश्चन है चंद्रयान 2 कहां पर लैंड किया गया था? चंद्रयान 2 ने कहां पर लैंड किया था दोस्तों? तो याद रखना चंद्रमा के दक्षिणी ध्रुव पर चंद्रयान 2 ने लैंड किया था। Option number A right answer होगा। नेक्स्ट है चंद्रयान 2 के रॉकेट में कौन सा ईंधन का इस्तेमाल किया गया था? चंद्रयान 2 के रॉकेट में यू डी एम एच ईंधन का इस्तेमाल किया गया था। Option number C right answer होगा यू डी एम एच।
नेक्स्ट है, चंद्रयान मिशन टू को किस संस्था द्वारा लॉन्च किया गया था? चंद्रयान मिशन को इसरो के द्वारा लॉन्च किया गया था। Option number B right answer होगा। फ्रेंड्स, इसरो का फुल फॉर्म होता है Indian Space Research Organisation. Next question है, चंद्रयान मिशन टू के रोवर का नाम क्या रखा गया था? चंद्रयान मिशन टू के रोवर का नाम रखा गया था Pragyan. Option number B right answer होगा प्रज्ञान इस क्वेश्चन के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पृथ्वी और चंद्रमा के बीच की दूरी कितनी है? तो फ्रेंड्स याद रखना तीन लाख चौरासी हजार चार सौ किलोमीटर पृथ्वी और चंद्रमा के बीच की दूरी है। ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन के लिए राइट आंसर होगा तीन लाख चौरासी हजार चार सौ किलोमीटर। नेक्स्ट है, किस देश का चंद्रयान मिशन बेरेसिट असफल हो गया था? किस देश का? इजराइल देश का चंद्रयान मिशन है बेरेसिट असफल हो गया था। Option number B right answer होगा इजराइल का। नेक्स्ट है, चंद्रमा का गुरुत्वाकर्षण पृथ्वी की अपेक्षा कितना है? तो फ्रेंड्स कितना है? वन बाई सिक्स। कितना है? वन बाई सिक्स है। आप लोग फ्रेंड्स याद रखना। नेक्स्ट, चंद्रमा का व्यास कितना है? चंद्रमा का व्यास है तीन हजार चार सौ अठहत्तर kilometre. Option number A right answer होगा। और इसी के साथ फ्रेंड्स आज के क्वेश्चन कंप्लीट होते हैं। I hope friends Chandrayaan 3 के वन टू के मैंने क्वेश्चन डाले वो आपको अच्छे लगे होंगे और आज की वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रही होगी आपके एग्जाम्स के लिए। तो फ्रेंड्स अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो लाइक और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर देना अपने सभी फ्रेंड्स के साथ में, इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा फैला देना। और अगर आप लोग पहली बार चैनल पर आए हैं और ऐसी ऐसी वीडियो लेना चाहते हैं एग्जाम के लिए तो फ्रेंड्स वीडियो को लाइक शेयर करते हुए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर लेना, जिससे आपको सभी लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे। और फ्रेंड्स कमेंट करना आपको वीडियो कैसी लगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ में। Good bye friends, take care, जय हिंद, जय भारत।